आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे kashmiri haakh te gaad कैसे बना सकते हैं। यहाँ पे हमने saag लिया है या Collard greens haakh एक के जी। यहाँ पे fish ली है हमने दो किलो, उसको क्लीन करके हल्दी और नमक लगा के रखा है मैरिनेशन के लिए। साथ में मस्टर्ड ऑयल यूज़ करेंगे कुकिंग के लिए। सबसे पहले मस्टर्ड ऑयल जो है वो आप पैन में डालेंगे, गर्म होके उसमें हम डाल देंगे जो fish हमने मैरिनेट करके रखी थी वो। यहाँ पे तेल बहुत गर्म होना चाहिए, अगर आपका तेल थोड़ा ठंडा होगा तो फिर fish जो है वो स्टिक करेगी बॉटम पे। और एक तरफ से जब fish पूरे तरीके से फ्राई हो जाएगी फिर इसको फ्लिप करके दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन कीजिएगा, पहले ही नहीं कीजिएगा वरना fish टूट जाएगी। ये देखिए हमने अच्छे से क्रिस्पी ब्राउन कर दिया है fish को और इस तरीके से सारी fish जो है फ्राई करके रख देंगे आप। सेम वे में हर एक fish के पीस आप गोल्डन फ्राई करेंगे। यहाँ पे हमने हल्दी लिया है एक छोटी चम्मच और पैन में डाला है पानी में, इसको उबाल लाएंगे। साथ में हम इसमें गार्लिक या रोहन डाल रहे हैं एक छोटी चम्मच। टमाटर आधा किलो लिया हमने, इसको हम प्यूरे बना देते हैं जब तक हल्दी वाले पानी को उबाल आता है। ये देखिए हमने टमाटो का प्यूरे बना दिया है। अब जो हल्दी वाला पानी उबल रहा है उसमें आप डाल देंगे ये saag या haakh जो हमने प्रॉपरली क्लीन किया था और वॉश किया था। वॉश करने के बाद इसको हल्दी और गार्लिक वाले पानी में, लेदर तो रोहन, उस पानी में हम इसको एक बार उबाल लाएंगे अच्छे से। और उबाल आने के बाद एक फर्दर कुक करेंगे। फिर देखिए इसको उबल रहा है, एक दो मिनट आप इसको उबलने देंगे, इससे सॉफ्ट भी हो जाएगा और इम्प्योरिटी भी रिमूव हो जाएगी, स्मेल वगैरह भाग जाएगी। सेम मस्टर्ड ऑयल में आप डाल देंगे दो प्याज और हल्का फ्राई होने के बाद जो हमने प्योरे बनाई थी टमाटर की वो भी ऐड कर देंगे। साथ में जो टमाटर और प्याज है इनको अच्छे से फ्राई करेंगे आप, और जब तक ये फ्राई हो जाएंगे तब तक हम वर और लाल मिर्च का पेस्ट बना के रखेंगे। यहाँ पे हमने kashmiri कॉन्गवर ली है मसाला टिक्की, ये हम पानी में डाल रहे हैं, ये सैफरन टिक्की है कॉन्गवर। तो इसको अच्छे से आप डिज़ोल्व करेंगे पानी में और इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा आपकी किसी भी रेसिपी में और ख़ास तौर पे fish रेसिपी में। फिर लाल मिर्च या वाजुल मिर्च वांगन भी इसमें डाल दीजिएगा आप दो बड़े चम्मच। प्रॉपरली मिक्स करेंगे आप इसमें जो ये वर और लाल मिर्च है, और फिर डाल देंगे आप ये मिक्सचर हमारे प्याज और टमाटर के इसमें फ्राई जो हो रहा है ये उसी के साथ ऐड कर देंगे तेल पे ही। और वर को भी हम सेम वे में तेल पे फ्राई करेंगे टमाटर और प्याज के साथ। और ये देखिए ये बेसिक सी एक करी बन गई, तेल साइड्स पे आ चुका है। यहाँ पे देखिए जो saag है वो हमने हल्दी वाले पानी से इस तरीके से निचोड़ के रखा था और fish भी जो है वो भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब है इसमें लेयरिंग का प्रोसेस। लेयरिंग के लिए आप हमेशा saag को साइड पर रखेंगे, बीच में कभी नहीं रखना चाहिए saag, अदरवाइज स्पाइसेस जो है वो अच्छे से नहीं नीचे तक जाएंगे और फ्लेवर्स आपस में जो है मिक्स नहीं होंगे। तो जो ये saag या haakh है ये हमेशा साइड्स पे रखेंगे आप पैन में। फिर fish जो है फ्राइड वो डाल देंगे सेंटर में और सेम वे में ऊपर तक आप लेयरिंग करते जाएंगे। तो जब ये लेयरिंग हो जाएगी उसके बाद हम इसमें डाल देंगे बाकी स्पाइसेस। तो ये देखिए saag हमेशा एंड पे ही रखना चाहिए, साइड्स पे, सेंटर में नहीं रखना चाहिए। तीन बड़ी इलायची डाल देंगे त्रबुडल, चार से पाँच छोटी इलायची निचल, दो दालचीनी, लौंग या रोंग पाँच छः, ज़ीरा या ज़्यूर एक छोटी चम्मच, सौंफ का पाउडर या फैनल सीड बदियान एक छोटी चम्मच, हल्दी एक छोटी चम्मच और जिंजर पाउडर या शोंठ आधी छोटी चम्मच। और जो हमने लाल मिर्च वर मसाला टिक्की, प्याज, टमाटर तेल पे किया था तैयार फ्राई करके करी, वो इसमें ऐड कर देंगे। इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, मेन फ्लेवर इसमें इसी से आएगा जो हम ये तेल पे वर मसाला टिक्की जो है तैयार करते हैं लाल मिर्च के साथ। ये देखिए अब हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी उतना डालना है कि कवर करे अच्छे से fish और saag को। तो ये देखिए पानी आपको कम नहीं होना चाहिए, उतना होना चाहिए कि बिल्कुल ये इसको कवर कर दे। और इसको हम अब जो है इसको आपको करना है, नमक आप इसको इस स्टेज पे ऐड कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। और हम मैं डाल रही हूँ गार्लिक का भी पेस्ट एक छोटी चम्मच और हल्का सा इसको स्टर करेंगे हम, ज़्यादा नहीं। और उसके बाद ढक्कन से कुक कवर करके कुक करेंगे उबाल आने तक। ही देखिए पहले ढक्कन रखेंगे आप, फिर हल्का सा इस तरीके से आप इसको नीचे की तरफ प्रेस करेंगे saag को और फिर इसको तब तक आप कुक करेंगे, बॉयल होने के लिए रखेंगे जब तक ना ये करी जो है पूरी रिड्यूस हो जाए। इस रेसिपी में करी नहीं रखते हैं। ये देखिए पानी के जो बबल्स है वो भी आ रहे हैं, तो इसका मतलब है अभी भी इसमें करी है, तो वो पूरी रिड्यूस होनी चाहिए, तब जाकर आपको समझ में आएगा कि तैयार है। अब हम फिर से लिड ओपन करेंगे और ये देखिए बबल्स आना बंद हो चुका है और जो ये haakh te gaad है ये तैयार है। आपकी saag और machli सेम वे में आप भी ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, I am sure आपको बहुत अच्छी लगेगी।